हेलो, इस वीडियो में आज हम unordered list के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे इसकी डेफिनेशन जानते हैं। The bulleted list is called an unordered list. ये देखो, जैसे ये बुलेट है, एक ये बुलेट है, एक ये बुलेट है, तो ये जो list है इनको हम बोलेंगे unordered list. An unordered list start with the tag U L. ये देखो, स्टार्ट जो होता है यू एल टैग से होता है and ends with U L. तो ये यहाँ पे यू एल टैग को बंद किया हुआ है। Each list item start with the tag L I. तो जो list आइटम होती है उसको स्टार्ट किया जाता है एल आई टैग से। एल आई का मतलब होता है list आइटम। इसके बाद है type specifies the type of the bullet. तो यहाँ पे तीन तरह के बुलेट हैं। ये देखो, type is equal to disc. अगर हमें Disc वाला बुलेट चाहिए तो हम लिखेंगे type is equal to disc will give a solid round black bullet. ये बुलेट हमारे पास आ जाएगा जब हम लिखेंगे type is equal to disc. इसके बाद है सेकंड है type is equal to circle. अगर हमें Circle चाहिए तो हमें ये लिखना पड़ेगा will give a hollow circle bullet. तो ये हमें Circle में ऐसा बुलेट दिखाई देगा। इसके बाद है थर्ड है type is equal to square. अगर हमें Square वाला बुलेट चाहिए will give a solid square black bullet, तो Square वाला बुलेट हमें ऐसे दिखाई देगा। ये यहाँ पे तीन तरह के बुलेट है, इनको आगे हम समझते हैं। तो ये देखो, यहाँ पे एक एग्जांपल है। यहाँ पे हमने लिखा हुआ है unordered list, ये यू एल टैग हमने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। इसके बाद list आइटम में हमने लिखा हुआ है फ्लॉपी, इसके बाद माउस, इसके बाद कीबोर्ड, इसके बाद यू एल टैग को बंद किया हुआ है। तो जब हम इसकी आउटपुट देखेंगे, ये देखो आउटपुट, तो इसमें जो है बाय डिफ़ॉल्ट जो बुलेट होता है वो Disc वाला होता है। ये देखो Disc बुलेट यहाँ पे है, तो ये यहाँ पे फ्लॉपी लिखा हुआ है, इसके बाद यहाँ पे माउस लिखा हुआ है, इसके बाद यहाँ पे कीबोर्ड लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हमने कुछ भी यूज़ नहीं किया कि हमें Circle चाहिए या Square चाहिए, हमने यहाँ पे केवल लिखा हुआ है यू एल। तो यू एल लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये है कि जो बुलेट आएगा वो Disc वाला आएगा। इसके बाद आगे अगर हमें Circle वाला चाहिए तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको आगे समझते हैं। इसके बाद यहाँ पे एग्जांपल है U L type is equal to circle. अगर हम चाहते हैं कि Disc वाला बुलेट ना आए और Circle वाला आए तो हम यहाँ पे ऐसे लिखेंगे U L type is equal to circle. इसके बाद list आइटम में हमने लिखा हुआ है फ्लॉपी, इसके बाद माउस, इसके बाद कीबोर्ड, इसके बाद यू एल टैग को यहाँ पे बंद करेंगे। इसके बाद जब इसकी आउटपुट आएगी, Circle यूज़ किया हुआ है तो ये देखो यहाँ पे आगे जो है Circle लग के आ गया फ्लॉपी, इसके बाद यहाँ पे माउस के आगे Circle लगा हुआ है, कीबोर्ड के आगे यहाँ पे Circle लगा हुआ है। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे Circle की जगह Square आए तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, U L type is equal to square. तो यहाँ पे जो है वो Square का यहाँ पे बुलेट आएगा। इसको आगे हम यहाँ पे प्रैक्टिकली करके देखेंगे नोटपैड में। इसके बाद ये प्रोग्राम है create a web page to display unordered list in H T M L.
इसको आगे हम नोटपैड में करेंगे। ये हमने नोटपैड को ओपन किया हुआ है और इसमें unordered list का यहाँ पे एक प्रोग्राम लिखा हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है HTML, इसके बाद हेड, इसके बाद टाइटल टैग और यहाँ पे लिखा हुआ है unordered list. इसके बाद टाइटल टैग को बंद किया हुआ है, हेड टैग को बंद किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे बॉडी टैग लिखा हुआ है, इसके बाद यहाँ पे एच वन टैग इसमें लिखा हुआ है फ्रूट्स, इसके बाद यहाँ पे unordered list इसको यहाँ पे स्टार्ट किया हुआ है, यू एल टैग को स्टार्ट किया हुआ है। इसके बाद list आइटम में हमने लिखा हुआ है एल आई, फर्स्ट पे लिखा हुआ है एप्पल, इसके बाद सेकंड एल आई यहाँ पे लिखा हुआ है ऑरेंज, इसके बाद थर्ड है एल आई यहाँ पे लिखा हुआ है बनाना, इसके बाद यू एल टैग को यहाँ पे बंद किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है वेजिटेबल्स, फिर हमने यहाँ पे यू एल टैग को स्टार्ट किया हुआ है और इसके बाद यहाँ पे list आइटम इसमें हमने लिखा हुआ है ऑनियन, इसके बाद सेकंड list आइटम इसमें लिखा हुआ है पोटैटोस, इसके बाद थर्ड list आइटम है इसमें लिखा हुआ है रेडिश, पे यू एल को बंद कर दिया है। इसके बाद आगे लिखा हुआ है कंप्यूटर पार्ट्स, फिर हमने यहाँ पे यू एल टैग को स्टार्ट किया हुआ है और list आइटम में पहली पे हमने लिखा हुआ है कीबोर्ड, सेकंड list आइटम में हमने लिखा हुआ है माउस, थर्ड list आइटम में हमने लिखा हुआ है लाइट पेन और फिर यहाँ पे हमने यू एल टैग को बंद किया हुआ है, एच वन टैग को बंद किया हुआ है, बॉडी टैग को बंद किया हुआ है और HTML टैग को बंद किया हुआ है। तो जब हम इस प्रोग्राम को सेव करेंगे और इसकी आउटपुट देखेंगे तो ये देखो फर्स्ट में हमने लिखा हुआ है फ्रूट, तो यहाँ पे ये फ्रूट्स नेम यहाँ पे आ जाएंगे एप्पल, ऑरेंज, बनाना। इसके बाद यहाँ पे वेजिटेबल्स, यहाँ पे ऑनियन, पोटैटोज, रेडिश, इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है कंप्यूटर पार्ट्स, यहाँ पे कीबोर्ड, इसके बाद माउस, इसके बाद लाइट पेन। जब हम इन सभी की आउटपुट देखेंगे तो सभी के आगे Disc बुलेट लग के आ जाएगा। इसको करके देखते हैं। यहाँ पे फाइल पे गए, सेव एज पे गए, सेव एज पे जाने के बाद इसको कहाँ पे सेव करना है, डेस्कटॉप पे करना है। इसके बाद यहाँ पे फाइल नेम देंगे, तो हमने फाइल नेम दिया एफ जी, इसके बाद डॉट HTML, ये फाइल एक्सटेंशन लगाई। इसके बाद यहाँ पे इसको सेव कर देंगे। तो सेव करने के बाद यहाँ पे ये डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में आ गया। अब हम इसको देखेंगे कि ये वेब पेज में कैसे दिखाई दे रहा है। तो इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिखा था, ये देखो प्रोग्राम देखो, यहाँ पे हमने फ्रूट्स लिखा था। तो इसके बाद यहाँ पे हमने लिखा था, ये देखो एप्पल, ऑरेंज, बनाना। तो यहाँ पे जो आगे बुलेट लग के आ गया वो Disc का बुलेट है, क्योंकि ये यहाँ पे हमने कोई भी कंडीशन नहीं लगाई हुई है कि हमें Circle चाहिए या हमें Square चाहिए। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है वो यहाँ पे Disc का बुलेट आता है। ये देखो ये Disc बुलेट यहाँ पे आ गया है। इसके बाद सेकंड में ये देखो सेकंड वेजिटेबल्स लिखी हुई हैं, तो यहाँ पे ऑनियन, पोटैटोज, रेडिश, इसके आगे भी यहाँ पे Disc बुलेट यहाँ पे लग के आ गया है। इसी तरह यहाँ पे कंप्यूटर पार्ट्स है, तो इसका मतलब यहाँ भी Disc का बुलेट आएगा। ये देखो कीबोर्ड, माउस, लाइट पेन, ये देखो यहाँ पे Disc का बुलेट यहाँ पे आ गया है, कीबोर्ड, माउस के लिए भी, लाइट पेन के लिए भी। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो फ्रूट्स हमने लिखा हुआ है और यहाँ पे Disc की जगह हमारे पास Circle आए और वेजिटेबल्स है यहाँ पे Disc आए और ये कंप्यूटर पार्ट्स है यहाँ पे Square आए। तो इसको करने के लिए हमें यहाँ पे प्रोग्राम में चेंजिंग करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे सबसे पहले देखो यू एल लिखा हुआ है, ये देखो यहाँ पे यू एल लिखा हुआ है, यहाँ पे हम लिखेंगे टाइप, ये टाइप लिखा। टाइप लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे इक्वल टू, इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे Circle, ये Circle लिखा। जब हम आउटपुट देखेंगे तो यहाँ पे एप्पल के आगे यहाँ पे Circle बन के आ जाएगा, ऑरेंज के आगे Circle बन के आ जाएगा, बनाना के आगे Circle बन के आ जाएगा। इसके बाद वेजिटेबल्स में यू एल यहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, Disc. तो यहाँ पे यू एल यहाँ पे लिखेंगे टाइप, टाइप लिखा है, इसके बाद इक्वल टू लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे Disc, ये Disc लिखा, Disc लिखा। Disc लिखने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है L I onion, L I potatoes, L I यहाँ पे रेडिश। तो इनके आगे जो है यहाँ पे Disc लग के आ जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे लिख दिया है U L type is equal to disc, तो यहाँ पे Disc लग के आ जाएगी। इसके बाद लिखा हुआ है हमने कंप्यूटर पार्ट्स। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो हमने कंप्यूटर पार्ट्स लिखे हुए हैं इनके आगे यहाँ पे Square का बुलेट यहाँ पे लग के आ जाए, तो हम यहाँ पे लिखेंगे यू एल, इसके बाद टाइप इक्वल टू के बाद लिखेंगे Square, ये Square लिखा। तो Square लिखने के बाद जब हम आउटपुट देखेंगे तो यहाँ पे कीबोर्ड के आगे यहाँ पे Square आ जाएगा, माउस के आगे यहाँ पे Square आ जाएगा, लाइट पेन के आगे यहाँ पे Square आ जाएगा। तो इसको करके देखते हैं, हम फाइल पे जाएंगे और इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। ये सेव कर दिया, इसको यहाँ पे रिफ़्रेश करके देखते हैं। ये देखो यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद अब देखो यहाँ पे फ्रूट में हमने क्या सेट किया था, ये देखो U L type is equal to circle. ये देखो एप्पल के आगे यहाँ पे Circle आ गया, ऑरेंज के आगे यहाँ पे Circle आ गया, बनाना के आगे यहाँ पे Circle आ गया। सेकंड देखो यहाँ पे वेजिटेबल्स में हमने क्या यहाँ पे सेट किया हुआ है, U L type is equal to disc. तो ये देखो ऑनियन, पोटैटोज, रेडिश, इनके आगे जो है वो Disc का यहाँ पे बुलेट आ गया। इसके बाद थर्ड देखो यहाँ पे कंप्यूटर पार्ट्स, यहाँ पे हमने लिखा हुआ है U L type is equal to square. तो कीबोर्ड, माउस और लाइट पेन के आगे यहाँ पे Square का बुलेट यहाँ पे बन के आ गया। तो इस तरह से यू एल में हम अलग अलग बुलेट यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि unordered list को यूज़ कैसे किया जाता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।